hlo friends, आपका स्वागत है हमारे चैनल Physics with pragya में। तो आप देख सकते हैं आज का हमने जो टॉपिक लिया है वो लिया है chemistry का, Physics का तो बिल्कुल भी नहीं है। टॉपिक आप देख सकते हैं namereaction का टॉपिक हमने लिया हुआ है। तो आप देख सकते हैं उसमें है आपकी namereaction रोजन मुण्ड अपचयन। रोजन मुण्ड अपचयन कैसे होता है, सब कुछ आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं आपका रोजन मुण्ड अपचयन कैसे होता है। तो acetyl chloride, acetyl chloride C S three C O C L, ठीक है। एस्टिल क्लोराइड का पो-, पोलेडियम पी डी व barium sulphate B A S O four, acetyl chloride को पोलेडियम और बेरियम सल्फेट की उपस्थिति में, यानी पोलेडियम और बेरियम सल्फेट उत्प्रेरक की उपस्थिति में अगर हम अपचयन कराएं तो उसी को क्या कहते हैं, रोजन मुण्ड अपचयन कहते हैं, ठीक है। एस्टिल क्लोराइड का पोलेडियम व बेरियम सल्फेट की उपस्थिति में, ये उत्प्रेरक है, पोलेडियम और बेरियम सल्फेट क्या है, उत्प्रेरक। एस्टिल क्लोराइड का पोलेडियम व बेरियम सल्फेट उत्प्रेरक की उपस्थिति में अपचयन ही क्या कहलाता है आपका, रोजन मुण्ड अपचयन कहलाता है, ठीक है। और ये रिएक्शन आपकी किसमें भी एक नंबर की पूछी जाती, कब, जब एस्टिल क्लोराइड से एस्टिल्डिहाइड बनाया जाता है। एस्टिल एक नंबर में पूछ लेता है एस्टिल क्लोराइड से एस्टिल्डिहाइड कैसे बनाते हैं, ठीक है। तो ये उसके लिए भी है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं acetyl chloride C S three C O C L, ठीक है, C S three C O C L की क्रिया हम हाइड्रोजन से कराएंगे तो किसकी उपस्थिति में, पोलेडियम और बेरियम सल्फेट की उपस्थिति में, ठीक है। तो बनेगा क्या आपका C S three C H O, क्या बना आपका acetaldehyde. C S three C O C L की क्रिया हम किससे कराएंगे, हाइड्रोजन से, तो क्या निकलेगा पहले देख सकते हैं आप, सी एस थ्री सी ओ और एक इस दो एच से एक एच निकल जाएगा, इसके साथ मिल जाएगा आपके C S three C H O plus बचा क्या, एक एच बचा है और सी एल, एच सी एल आपका बन जाएगा, ठीक है। तो ये क्या बना, ये आपका बना एस्टल्डिहाइड। एस्टिल क्लोराइड की क्रिया अगर हम हाइड्रोजन से कराएंगे किसकी उपस्थिति में, पोलेडियम और बेरियम सल्फेट उत्प्रेरक की उपस्थिति में, तो आपका एस्टल्डिहाइड बनता है और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल मुक्त हो जाती है, ठीक है, अलग हो जाती है। तो ये देख सकते हैं आप एस्टिल क्लोराइड से एस्टिल्डिहाइड भी ऐसे ही प्राप्त करते हैं। और इस रिएक्शन को क्या कहेंगे हम, रोजन मुण्ड अपचयन, ठीक है। एस्टिल क्लोराइड का यहाँ पे अपचयन हो रहा है, अगर किसकी उपस्थिति में, पोलेडियम और बेरियम सल्फेट की उपस्थिति में। तो भाई अगर आपको रोजन मुण्ड अपचयन अच्छे से समझ में आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।